Hello everyone, welcome to OOkul classes. OOkul classes में आपका स्वागत है। पिछली क्लास में हमने ब्रेटन वुड इंस्टीट्यूशन आईएमएफ के बारे में चर्चा किया था और आज इस क्लास में हम एक और जो है इकोनॉमिक डेवलपमेंट से रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशन है ट्रेड एंड इकोनॉमी से, world trade organisation या विश्व व्यापार संगठन के बारे में चर्चा करने वाले हैं, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं। जो ये WTO है एक्चुअली एक तरीके से जो उन्नीस सौ सैंतालीस में बनाया गया था एक general agreement on tariff and trade, जिसको गैट भी कहते हैं, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतालीस में जिसको बनाया गया था गैट, WTO उसी का सक्सेसर है। और जो उरुग्वे राउंड हुआ था उन्नीस सौ छियासी से उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है, तो इसके WTO के जो निर्माण की एक तरीके से आप पृष्ठभूमि कह सकते हो, वो यहीं से तैयार हुई थी उरुग्वे राउंड में, ठीक है। एक जनवरी और उन्नीस सौ पंचानवे को WTO का काम शुरू हो गया। उन्नीस सौ छियासी में चौरानवे तक जो ये उरुग्वे राउंड चला था, यहाँ पे WTO की शुरुआत की एक पृष्ठभूमि तैयार हुई थी और ये काम करना शुरू कर दिया एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे से। और ये जो एग्रीमेंट है, the agreement established the WTO commonly known as the Marrakesh agreement. जिस एग्रीमेंट के तहत WTO की स्थापना की गई थी उसको एक तरीके से सामान्य रूप से माराकेश एग्रीमेंट के नाम से जाना जाता है। और ये माराकेश में साइन हुआ था इस पर, मोरक्को के माराकेश में उन्नीस सौ चौरानवे में। माराकेश कहाँ पे है? मोरक्को में है और यहीं पर इस WTO का पर सिग्नेचर किया गया था। अगर इसके बारे में बात करें तो यह एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो देशों में मध्य व्यापार के नियमों को रेगुलेट करता है, विनियमित करता है, ठीक है। और गैट और जो WTO में मुख्य अंतर यह है कि जो गैट है जहाँ पर ज़्यादातर वस्तुओं के व्यापार को विनियमित करता था, वहीं WTO जो है न केवल वस्तुओं को बल्कि अन्य जो बौद्धिक संपदाएं जैसे कि व्यापार जो चिन्ह हो गए, हम्म, और ट्रेड क्रिएशंस हो गया, व्यापार चिन्ह हो गया, और डिज़ाइन हो गया, या फिर और भी जो आविष्कार हो गए उनको भी इसके तहत कवर किया जाता है, ठीक है। तो WTO गैट जो था बेसिकली किससे रिलेटेड था? GATT GATT mostly dealt with the trade in goods, वस्तुओं में व्यापार को डील करता था गैट, ठीक है। और जो WTO है वो क्या करता है, वो इसके साथ साथ और भी कुछ जो है वस्तुओं को कवर करता है बौद्धिक संपदाओं से रिलेटेड। और इसका जो मुख्यालय है वो है जिनेवा में, स्विट्जरलैंड में। WTO का मुख्यालय कहाँ पे है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में है इसका मुख्यालय। WTO का मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है।
और जो इसके सदस्य हैं WTO के, उनमें से आपको हैं एक सौ चौंसठ मेंबर सदस्य हैं, एक सौ चौंसठ सदस्य हैं, जिसमें यूरोपीय यूनियन के भी देश हैं, सत्ताईस यूरोपीय यूनियन के देश हैं, ठीक है। और तेईस कौन है, ऑब्जर्वर गवर्नमेंट्स हैं, जैसे कि ईरान हो गया, इराक हो गया, भूटान हो गया, लीबिया हो गया, ठीक है, ये ऑब्जर्वर स्टेट्स हैं। और इंडिया जो है एक फाउंडिंग मेंबर है, गै उन्नीस सौ सैंतालीस में जो गैट बनाया गया था उसका इंडिया संस्थापक सदस्य है। इंडिया गैट का संस्थापक सदस्य है। और गैट क्या है, जो WTO है उसका उत्तराधिकारी है एक तरीके से। अब WTO की सदस्यता की अगर बात करें तो जो ये सदस्यता है, जैसे हमने अभी देखा यहाँ पे एक सौ चौंसठ मेंबर्स होंगे, उसमें सत्ताईस यूरोपियन यूनियन के और तेईस ऑब्जर्वर गवर्नमेंट्स जैसे कि ईरान, इराक, भूटान, लीबिया, ठीक है। अब हम देखते हैं WTO की संरचना, इसका जो स्ट्रक्चर है, संरचना क्या है। संरचना में एक तो मंत्री जो मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस है, मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस है, ठीक है। फिर जनरल काउंसिल है यहाँ पे, जनरल काउंसिल या ये जनरल काउंसिल जो है डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी होती है और ट्रेड पॉलिसी रिव्यू बॉडी भी होती है। और जनरल काउंसिल के अंदर आते हैं गुड्स काउंसिल, वस्तुओं के लिए परिषद, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी काउंसिल, ठीक है, और सर्विस काउंसिल, सेवाओं से संबंधित काउंसिल्स। तो इनको एक एक करके यहाँ पे हम देखते हैं। जो मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस है, तो ये जो WTO की संरचना है उसमें सबसे हाईएस्ट या सबसे सर्वोच्च प्राधिकरण है और जिसका गठन WTO के सभी सदस्य मिलकर के करते हैं। और इसके जो सदस्यों को कम से कम हर दो वर्ष में एक बार अवश्य मिलना चाहिए। और मंत्री स्तरीय सम्मेलन के सदस्य बहुपक्षीय व्यापार समझौतों के तहत सभी मामलों पर निर्णय देने में सक्षम होते हैं, ठीक है। ये मंत्री स्तरीय के जो मंत्री स्तरीय जो सम्मेलन के सदस्य जो होते हैं वो बहुपक्षीय या मल्टी लेटरल जो ट्रेड एग्रीमेंट्स होते हैं उसके सभी मामलों में अपना ये डिसीजन या निर्णय देने में सक्षम होते हैं। अब जनरल काउंसिल की बात करा जाए तो इसका गठन WTO के सभी सदस्य मिलकर के करते हैं और जो कि जो मंत्री स्तर मिनिस्ट्रियल जो कॉन्फ्रेंस कॉन्फ्रेंस होता है उसके लिए ये ही जिम्मेदार होते हैं, मतलब उस उसको यही जो है ऑर्गेनाइज करते हैं जनरल असेंबली। नेक्स्ट है general council convenience in two particular forms. जो ये जनरल काउंसिल है ये मुख्य रूप से दो विषयों पर ध्यान में रख करके इसको बनाया गया था जनरल काउंसिल को। एक तो ये विवाद का समाधान करेगा, जैसा हमने देखा था अभी वो ऊपर फ्लो चार्ट में कि डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी होगी ये। डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी To observe oversee the dispute settlement procedures, जो भी डिस्प्यूट विवादों के समाधान के लिए जो भी अपनाई जाने वाली प्रक्रियाओं का जो संचालन है वो इसी के द्वारा किया जाता है, डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी के माध्यम से। नेक्स्ट है ट्रेड पॉलिसी रिव्यू बॉडी, यानी कि व्यापार नीति की समीक्षा करने वाली एक तरीके से बॉडी, व्यापार नीति समीक्षा निकाय इसको कह सकते हैं आप। और इसके द्वारा क्या होता है, WTO के प्रत्येक सदस्य की व्यापार नीतियों की नियमित समीक्षा की जाती है, रेगुलर जो है इनकी समीक्षा की जाती है व्यापार नीतियों की। ऑब्जेक्टिव्स की बात अगर करें तो WTO के लक्ष्य क्या है, ठीक है। WTO के लक्ष्यों में एक तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार हेतु जो नियमों का निर्धारण करना, उनको लागू करना, जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए नियम है उनको बनाना, उनको लागू करना, इसका ऑब्जेक्टिव है WTO का। To set the enforce rules, to set and enforce rules of the international trade and to provide a forum for negotiating and monitoring further trade liberalization. व्यापार उदारीकरण के लिए बातचीत करने और निगरानी करने के लिए एक प्लेटफॉर्म या फोरम या मंच प्रदान करना। तो यहाँ पे क्या होता है कि जैसे कि आप सुनते होंगे कि ये दोहा दौर की वार्ता चल रही है या फिर उरुग्वे राउंड की वार्ता चल रही है, सिंगापुर जो है निगोशिएशन चल रहा है। तो ये सब क्या है कि जहाँ जहाँ पे इनकी बैठकें होती हैं वहाँ पे जो टॉक्स शुरू होते हैं, निगोशिएशन शुरू होती है, बातें शुरू होती हैं, उनके लिए जाना जाता है, ये नाम पड़ गए। तो जो ये, ये फोरम है ना, ये एक तरीके से जो ट्रेड लिबरलाइजेशन, व्यापार के उदारीकरण से जुड़ी हुई जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं उन पर यहाँ पर निगोशिएशंस करने के लिए एक फोरम या प्लेटफॉर्म प्रदान कराता है। और जो विवाद जो विवाद होते हैं ट्रेड को लेकर के, या ट्रेड डिस्प्यूट्स जो होते हैं, ठीक है, उनके समाधान को लेकर के यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराया जाता है कि जो ट्रेड रिलेटेड समाधान जो डिस्प्यूट्स हैं उनको उनको उनका निपटान किया जा सके। And to increase the transparency of decision making process, जो भी निर्णय लेने की प्रक्रिया है यहाँ पर उसमें पारदर्शिता को बढ़ाने के लिए भी ये काम किया जाता है। यानी पारदर्शिता को बढ़ाने का काम का मतलब है कि जो भी डिसीजन लिया जाएगा वो सभी जो मेंबर स्टेट्स हैं उनको आ, उन उनको वहाँ पर आ, सामने रख करके उनके साथ डिस्कशन किया जाएगा। To operate with other major international economics institution involve in the global economic management, जो भी वैश्विक आर्थिक जो प्रबंधन है, ठीक है, वैश्विक आर्थिक प्रबंधन में शामिल जो अन्य प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संस्थानों के साथ सहयोग स्थापित करना भी इसका एक लक्ष्य है। और जो विकासशील देशों को वैश्विक व्यापार प्रणाली से पूरी तरह से लाभान्वित होने में क्या करता है, सहयोग करता है। जो भी विकासशील कंट्रीज़ हैं, ठीक है, उनको जो वैश्विक व्यापार प्रणाली से पूरी तरह से लाभान्वित करने में ये क्या करता है, सहयोग करता है। तो ये हमने कुछ इसके ऑब्जेक्टिव्स देखे। अब हम कुछ इसके अचीवमेंट्स देखते हैं, कुछ इसकी उपलब्धियाँ। तो जो सबसे पहली उपलब्धि के रूप में हम देखेंगे ग्लोबल फैसिलिटेशन ऑफ ट्रेड, वैश्विक व्यापार की सुविधा प्रदान करता है ये, ठीक है। WTO क्या करता है, वस्तुओं और सेवाओं के जो वैश्विक व्यापार के लिए बाध्यकारी नियमों का निर्माण और सीमा के पार जो व्यापार की गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए सुविधा प्रदान करता है, ठीक है। और ये WTO ने न केवल व्यापार के मूल्यों को बढ़ाया है, ठीक है, बल्कि व्यापार और जो गैर व्यापारिक बाधाएं हैं, जो ट्रेड और नॉन टैरिफ जो बैरियर्स होते हैं, उनको भी ख़त्म करने में हेल्प किया है WTO ने, ठीक है। ट्रेड बैरियर्स के मतलब होते हैं जो नॉन टैरिफ ट्रेड बैरियर्स का मतलब होता है जो टैरिफ्स लगाए जाते हैं, टैरिफ एंड जो कस्टम्स लगाए जाते हैं, ठीक है, ये सब जो है ये ट्रेड बैरियर्स में आते हैं। और नॉन टैरिफ ट्रेड बैरियर्स में कुछ जो जो non trade sorry let me clear it, जो नॉन ट्रेड बैरियर्स हैं, तो नॉन ट्रेड बैरियर्स में क्या आते हैं, नॉन ट्रेड बैरियर्स में जैसे कुछ कोई ह्यूमन ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे या फिर कुछ और भी जैसे कि इन्वायरमेंट्स को लेकर के, क्लाइमेट को लेकर के कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगा दिया किसी ट्रेडिंग गुड्स पे या किसी सर्विसेज पे, तो उसको नॉन ट्रेड बैरियर्स भी बोला जाता है, ठीक है। तो ये इनको एक तरीके से समाप्त करने में भी WTO मदद करता है। और नेक्स्ट WTO में क्या है कि इम्प्रूव्ड इकोनॉमिक ग्रोथ, जो आर्थिक विकास वृद्धि होती है उसको और बेहतर करता है, इम्प्रूव करता है, सुधार उसमें किया जाता है। वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे के बाद से जो विश्व व्यापार के मूल्यों में लगभग चार गुना वृद्धि हुई है, जबकि जो विश्व व्यापार के में वास्तविक वृद्धि दर वृद्धि क्या हुई है, 2.7 गुना तक हुई है। तो घरेलू सुधारों और खुले बाजार की प्रतिबद्धताओं के परिणाम स्वरूप जो देशों की राष्ट्रीय आय में स्थायी वृद्धि हुई है। तो घरेलू सुधार भी हुए हैं और जो ओपन मार्केट की जो कमिटमेंट्स हैं उसके परिणाम स्वरूप जो भी देश हैं उनकी जो नेशनल इनकम है उसमें एक परमानेंट डेवलपमेंट देखा गया है इसी world trade organisation के कारण। तो नेक्स्ट है हमारा वैश्विक मूल्य श्रृंखला में वृद्धि। तो WTO के अनुमानित बाजार को वैश्विक मूल्य श्रृंखला के साथ बढ़ावा देने के लिए बेहतर संचार व्यवस्था के साथ जोड़ा गया, ठीक है, बेहतर संचार व्यवस्था के साथ इसको जोड़ा गया। और वर्तमान में कुल जो व्यापार का लगभग 70% इन मूल्य श्रृंखलाओं में के अंतर्गत आता है, जो इन्हीं वैल्यू चेन्स हैं उसके अंतर्गत आता है। और अब है अपलिफ्टमेंट ऑफ पुअर कंट्रीज, गरीब देशों का उत्थान। तो जो गरीब देशों के उत्थान की बात है तो WTO में कम विकसित देशों पर अतिरिक्त ध्यान दिया जाता है एक तो, ठीक है। और WTO के सभी समझौतों में इस बात का ध्यान रखा गया कि कम से कम विकसित देशों को अधिक रियायत दी जानी चाहिए। रियायत यानी प्रेफरेंशियल ट्रेड की सुविधा इनको दिया जाता है, प्रेफरेंशियल ट्रेड, रियायत, वरीयता प्राप्त व्यापार, ठीक है। और WTO के सभी समझौतों में इस बात का ध्यान रखा गया कि कम विकसित देशों को अधिक रियायतें दी जानी चाहिए, जैसा हमने अभी बात किया। और जो सदस्य बेहतर स्थिति में हैं उन्हें कम विकसित देशों के जो निर्यात पर प्रतिबंध को कम करने के लिए अतिरिक्त प्रयास करते रहना चाहिए। जो निर्यात का क्रम है उसको प्रतिबंध कम होना चाहिए उसमें। अब हम देखते हैं नेक्स्ट कि अब WTO के सामने कुछ Challenges भी हैं, वेव कुछ Challenges हैं, उनको देखते हैं एक बार, ठीक है। सॉरी, ये दिस इज द, ये स्लाइड जो था वो स्किप हो गया था। तो Challenges देखते हैं, रिसेंट जो Challenges. एक तो जो चैलेंज है वो है चाइना का जो है स्टेट कैपिटलिज्म, यानी कि चीन का राज्य पूंजीवाद। राज्य पूंजीवाद जो है मुक्त अगर हम फ्री ट्रेड मार्केट की बात करें, फ्री मार्केट की, जो फ्री मुक्त बाजार वैश्विक व्यापार प्रणाली के, के सामने चीन के जो चाइना जो स्टेट ओन्ड वाले उद्यम है वो एक बड़ी चुनौती पेश करते हैं। अब क्या है कि जो कैपिटलिज्म है, कैपिटलिज्म किसको सपोर्ट करता है? कैपिटलिज्म सपोर्ट करता है फ्री ट्रेड को, फ्री ट्रेड यानी लिबरलाइजेशन। एक्चुअली दरअसल लिबरलाइजेशन का ही ये प्रोडक्ट है कैपिटलिज्म। सबसे पहले लिबरलाइजेशन आया, उसके बाद से कैपिटलिज्म आया, और ये फ्री ट्रेड को लेकर के आया गया कि व्यापार जो है मुक्त व्यापार। तो और जो चाइना की बात करें तो चाइना में क्या है कि चाइना में जो भी कंपनियां हैं वो राज्य के कब्जे में आती हैं, राज्य के स्वामित्व में आते हैं। तो जो ये राज्य के स्वामित्व वाली के इंटर इंटरप्रेन्योरशिप है, यानी जो उद्यम है, ठीक है, जो उद्योग हैं, इंडस्ट्रीज़ हैं, वो एक चुनौती से पेश करते हैं, ठीक है।
और जो WTO की जो जो रूल्स और रेगुलेशंस हैं वो इन चुनौतियों से निपटने में क्या है, इनसफिशिएंट है, अपर्याप्त है। और कुछ इंस्टीट्यूशनल इशूज़ भी हैं, संस्थागत मुद्दे कि जो कि जहाँ पे अपील अपील करना है, अपीलीय जो उनका एक निकाय है उसका संचालन दिसंबर 2019 से क्या कर दिया गया है, दिसंबर 2019 से एकदम से ही बंद कर दिया गया है। जो अपीलीय निकाय है वहाँ पे अब कोई भी वकील नहीं कर सकता, सॉरी अपील नहीं कर सकता, क्योंकि तभी से जो अमेरिका द्वारा अपीलीय जो इसका निकाय है वहाँ उसमें कोई भी अपॉइंटमेंट नहीं लिए, मतलब उस पर रोक लगाई जा रही थी जो भी अपॉइंटमेंट उसमें हो रहा था, जिसके कारण निकाय में सुनवाई करने के लिए आवश्यक कोरम पूरा नहीं हो रहा है, तो इसलिए वो बंद है। और विश्व व्यापार संगठन के विवाद निपटान का जो ये सिस्टम है उसकी विफलता, इसके बातचीत जो निगोशिएशन तंत्र की विफलता से जो है काफ़ी हद तक जुड़ा हुआ है। तो ये कुछ जो है संस्थागत इश्यूज हैं। पारदर्शिता का अभाव, यह भी एक दिक्कत है, लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी। तो WTO की जो वार्ताओं के संदर्भ में एक समस्या है ये, ठीक है, कि WTO में शामिल विकसित और विकासशील देशों के संगठन की कोई भी ए, कोई निश्चित परिभाषा नहीं है। और वर्तमान में सदस्य देशों द्वारा WTO में विशेष रियायत पाने के लिए खुद को विकासशील देशों के रूप में क्या कर दिया जाता है, दिखाया जाता है कि मैं विकासशील देश हूँ, ठीक है। तो ये जो है एक तरीके से लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी को दिखाता है। बात करें अगर ई कॉमर्स, ठीक है, ई कॉमर्स या डिजिटल ट्रेड की, ठीक है, तो ई कॉमर्स या डिजिटल ट्रेड में भी क्या है कि पिछले 25 वर्षों से जो व्यापार परिदृश्य में काफ़ी बदलाव आया है और बावजूद इसके WTO के नियमों में कोई भी परिवर्तन नहीं किया गया है। तो उन्नीस सौ अंठानवे में यह महसूस करते हुए कि ई कॉमर्स वैश्विक व्यवस्था में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा, जो WTO के सदस्य हैं, ठीक है, WTO के जो मेंबर्स हैं, ठीक है, WTO के मेंबर्स ताकि रा, राज राज्य स्वामित्व वाले उद्यम और सब्सिडी भी व्यवस्था को बेहतर किया जा सके, इस पर भी काम किया जा रहा है। नेक्स्ट है एग्रीकल्चर, जो एग्रीकल्चर डेवलपमेंट है, तो एग्रीकल्चर डेवलपमेंट की अगर बात किया जाए तो उस पर जो है नैम नैम की जो बातचीत चल रही थी उसमें जो विवाद आ रहा था, ठीक है, वो भी एक जो एग्रीकल्चर को लेकर के सब्सिडीज़ जो डेवलपिंग कंट्रीज सब्सिडीज़ प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है, जो डेवलपिंग कंट्रीज सब्सिडी प्रोवाइड कराते हैं जो उसमें उसमें क्या था कि इसमें क्या होता है कि जैसे कि जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं वो अपने जो एग्री एग्रीकल्चरल एग्रीकल्चर में जो सब्सिडी प्रोवाइड कराते हैं उसमें क्या होता है कि वो एक लिवलीहुड के लिए खेती करते हैं और जो डेवलप्ड कंट्रीज देते हैं, ठीक है, वो डेवलप्ड कंट्रीज क्यों सब्सिडी देते हैं, ताकि जो है उनका जो, क्योंकि उनका जो एग्रीकल्चर वाला एरिया है वहाँ पे काफ़ी कम जो है प्रभाव होता है, काफ़ी कम प्रभाव, इनफैक्ट कि उस पर लागत कम होती है। तो ऐसे में क्या होता है कि उनको सब्सिडी देना फीजिबल होता है, लेकिन वो जो सब्सिडी दिया जाता है उसके कारण क्या होता है कि वहाँ के किसानों को कोई उनको ज़्यादा सिक्योरिटी प्राप्त होती है और जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वहाँ के जो फार्मर्स हैं उनको इस तरीके की कोई सिक्योरिटी प्राप्त नहीं होती है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम वे फॉरवर्ड देखें तो जो WTO का मॉडर्नाइजेशन है, उसका आधुनिकीकरण है, वो will necessitate the development of the new set of rules. नए जो रूल्स के सेट हैं वो उनको बनाएगा, ठीक है, उनको बनाएगा। And please hold on for one a minute. जो जो WTO में आधुनिकीकरण है, ठीक है, उसके हेतु डिजिटल व्यापार और ई कॉमर्स के लिए नियमों के नए सेट बनाने की आवश्यकता होगी, ठीक है। और WTO के सदस्य देशों को चीन की व्यापार नीतियों और प्राथमिकताओं के साथ अधिक प्रभावी ढंग से क्या होगा, निपटना होगा, ताकि जो राज्य स्वामित्व वाले उद्यमों और औद्योगिक सब्सिडी को बेहतर तरीके से क्या किया जा सके, व्यवस्थित किया जा सके। अब जलवायु परिवर्तन से संबंधित मुद्दों को ध्यान में रखते हुए व्यापार और पर्यावरणीय स्थिरता को संरक्षित करने के प्रयास में वृद्धि करके जलवायु परिवर्तन की समस्या से निपटने और WTO को फिर से मजबूत करने में भी क्या मिलेगी, मदद मिलेगी। तो ये हमने यहाँ वे फॉरवर्ड देखा। इसमें रिलेटेड कुछ इश्यूज और हैं जो इम्पोर्टेंस रखते हैं, जैसे कि दोहा दौर की वार्ता है। दोहा दौर में डिक्लेरेशन क्या हुआ था, 2001 में दोहा डिक्लेरेशन था, ठीक है। और ये कब आया था, जो फोर्थ मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस था, जो चौथी मंत्री स्तरीय जो वार्ता चल रही थी WTO की, ठीक है, दोहा कतर में हुई थी, उससे रिलेटेड था।
और ये इस डिक्लेरेशन में ये मैंडेट दिया जा रहा था जिसमें बातचीत की एक श्रृंखला होगी, ठीक, और इसमें जो टॉपिक्स होंगे वो क्या होंगे, concerning the implementation of the previous experiment, जो पहले जो एग्रीमेंट्स हुए थे, समझौते हुए थे, ठीक है, उनको लागू करने की एक प्रक्रिया यहाँ पे दिखाई देगी। और this will called the Doha declaration, और इसको दोहा डिक्लेरेशन कहा जाएगा ऑन ट्रिप्स, ट्रिप्स के ऊपर दोहा डिक्लेरेशन कहा जाएगा, ट्रिप्स एग्रीमेंट और पब्लिक हेल्थ के ऊपर। Next, there were a disagreement between the developed and developing countries, जो विकसित और विकासशील देश थे उनके बीच में कुछ असहमतियाँ थी। और जो major bones of the contention were agriculture, जो सबसे ज़्यादा जो जिस पर डिस्प्यूट था एग्रीकल्चर था, और नॉन टैरिफ ट्रेड बैरियर्स थे, ठीक, एग्रीकल्चर भी था, नॉन टैरिफ ट्रेड बैरियर्स भी थे, और इंडस्ट्रियल टैरिफ था, कुछ सेवाओं थी और कुछ ट्रेड रेमेडीज़ को भी इसमें रखा गया था, जिस पे ज़्यादा क्या था, डिस्प्यूट था, जो डेवलपिंग कंट्रीज़ थी और जो डेवलप्ड कंट्रीज़ थी उनके बीच में आपस में। तो फिर जो बाली मिनिस्ट्रियल डिक्लेरेशन था वो 2013 में उसको अचीव कर लिया गया था, और जो कि पहला एग्रीमेंट था इस दोहा राउंड के तहत, and also the first unanimous agreement under the WTO. तो अगर हम सिंगापुर इशू, अब सिंगापुर इशू की बात किया जाए तो सिंगापुर इशू ये कुछ ऐसे सब्जेक्ट यहाँ पर दिखाई दे थे, थे जो वेस्टर्न कंट्रीज़ थे, पश्चिमी देश हैं, जैसे मुख्यतः यूएस हो गया या फिर यूरोपीय यूनियन हो गया WTO में कॉन्फ्रेंस में in year of 1996 which held in Singapore, जो कि सिंगापुर में हुआ था। Some of the major issues among them, उसमें से कुछ जो प्रमुख इश्यूज थे वो क्या थे, वो था ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट, व्यापार और निवेश, ट्रेड एंड कंपटीशन पॉलिसी, व्यापार और प्रतिस्पर्धा की नीति, transparency in government procurement, government के जो प्रोक्योरमेंट है उसमें पारदर्शिता, एंड ट्रेड फैसिलिटेशन, व्यापार का फैसिलिटेशन, लेबर लॉज और कानून से संबंधित जो लॉज हैं वो ये सारे इसमें शामिल किए गए थे। Why the inclusion of these issues in multilateral talks opposed by developing nations? अब डेवलपिंग नेशंस ने इसका क्यों विरोध किया? <clears throat> क्योंकि उनके पास क्या है, एक स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेज है, राज्य जिसको कंट्रोल करता है वैसे एंटरप्राइजेज उनके पास हैं। और जो डेवलप स्टेट स्टेट्स हैं वो proposes to curtail the role of the state owned enterprises, जो पी एस यूज हैं, ठीक है, उनके उनका जो भूमिका है उस, उस उसको कर्टल करने की कोशिश में है। But these units are the necessary for the developing states, लेकिन जो ये यूनिट्स हैं वो डेवलपिंग जो विकासशील देश हैं उनके लिए क्या है, आवश्यक है। And as the private entities do not serve the socio economic need of the society, और जैसे कि जो प्राइवेट या निजी एंटिटीज़ हैं वो do not need to serve the economic need of the society, for example public sector banks in India. उनको जो है जो सोशियो इकोनॉमिक नीड है, आवश्यकता है, उनके अकॉर्डिंग काम करने की ज़रूरत नहीं है। वो क्या काम करेंगे, वो वेलफेयर के लिए नहीं काम कर सकते हैं, वो अपने अपने लिए काम करेंगे। लेबर इशूज़ की बात अगर करी जाए तो जो डेवलप्ड स्टेट हैं उन्होंने एक यूनिफॉर्म लेबर स्टैंडर्ड यानी एकीकृत लेबर श्रम मानक स्थापित किए थे सभी के लिए, और जो डेवलपिंग नेशंस हैं वो उनको इससे जो है अपेक्षाकृत ज़्यादा लाभ मिला है लेबर और यूनिफॉर्मिटी में। एंड ये जो है उसके जो लाभ है उसको क्या करेंगे, प्रभावित करेंगे। गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट, जो governments are considered as the largest buyer in the market, government जो है इस बाज़ार में सबसे बड़ी बायर्स है, as they procure nearly thirty percent of the total product, जो कि पूरे जो प्रोडक्ट्स हैं उसका तीस परसेंट क्या करते हैं वो वो प्रोक्योर करते हैं। And developed states wants transparency in the government procurement, जो विकसित रा, देश राज्य हैं वो जो गवर्नमेंट की प्रक्रियाएं हैं उसमें ट्रांसपेरेंसी चाहते हैं, ठीक है, क्योंकि अब जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं वो उनकी प्रक्रियाएं जो है ट्रांसपेरेंस नहीं होती हैं, और इसलिए ऐसा कहा जाता है जो it so that is become easy for M N Cs to take part in it, इसमें भाग लेना जो है एम एन सीज के लिए आसान हो सके ताकि वो पारदर्शी बनाई जाए, इसलिए उनको एम एन सीज को इसमें भाग लेना आसान हो सके। तो developing nations see this demand as an attack on their sovereignty, तो जो विकासशील देश है वो देखते हैं कि ये ऐसी जो डिमांड है कि हम अपनी प्रक्रिया को ट्रांसपेरेंट बनाएं, ठीक है, तो ये अपनी संप्रभुता पर हमला की तरह देखते हैं, और उनका मानना है कि it will hamper their P S U which corner most of the government projects like D R D O. तो <clears throat> ये हमने कुछ जो है इशूज डिस्कस किए WTO और DRDO में, सॉरी WTO और उससे रिलेटेड जो भी टॉपिक्स थे जो इम्पोर्टेंस थे। हालांकि अभी क्या है कि WTO की कंडीशन अभी थोड़ी सी ठीक नहीं चल रही है, because जो मल्टीलेटरलिज्म है वो उसको प्रमोट करता था ये प्लेटफॉर्म, लेकिन अब क्या है कि WTO की जो ये मल्टीलेटरलिज्म है वो एक तरीके से डेवलप्ड कंट्री और डेवलपिंग कंट्रीज़ के जो ये कन्फ्रंटेशंस होते हैं, जो विवाद होते हैं, उसकी वजह से वो हॉल्ट पे चले गए हैं। अब जो है क्या होता है कि bilateralism, sub regionalism and sub regionalism को की व्यवस्था अब जो है देश अपने में ही करने लगे हैं। तो मल्टीलेटरलिज्म की जो कॉन्सेप्ट है एक तरीके से अभी पीछे चला गया है। तो अभी आपसे एक सवाल ऐसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है, कि मल्टीलेटरलिज्म और बायलेटरलिज्म में WTO की भूमिका, and this kind of questions. क्या मल्टीलेटरलिज्म अब WTO के साथ ही ख़त्म होने वाला है? लेकिन मल्टीलेटरलिज्म अभी कैसे ख़त्म हो सकता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस बनने लगे हैं जो मल्टीलेटरलिज्म पर ही काम करने वाले हैं, करने कर रहे हैं। जैसे कि एक तरीके से आप ब्रिक्स को देख लो, ठीक है। तो अभी हम इस क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं, आज के लिए बस इतना ही। फिर अगली क्लास में हम नाटो के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन समय समय पर मिलते रहें। अगर आपको इस टॉपिक में समझाए गए किसी भी कॉन्सेप्ट को लेकर कोई भी क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं खुद पर्सनली उसका रिप्लाई 24 घंटे के भीतर करूंगा। आप हमें सुझाव भी दे सकते हैं ताकि अगर ज़रूरत पड़े तो हम उसमें सुधार कर सकते हैं। आप हमसे हमारी OOkul वेबसाइट, हमारे Facebook page, Twitter page, Telegram channel या फिर ईमेल के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। ये सभी लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। और इन वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ, अपने कलीग्स के साथ शेयर करना नहीं भूलें ताकि इनसे उनकी भी हेल्प हो सके। इस सेशन में हमसे जुड़ने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं अगला सेशन में बहुत जल्द। तब तक OOkul के साथ लर्निंग को एंजॉय करते रहें। Thank you so much.